Indore के परदेसीपुरा थाना क्षेत्र में वाहन के नाम पर धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। यहां रहने वाले एक व्यापारी के साथ दो युवकों ने वाहनों का सौदा कर धोखाधड़ी की थी। पुलिस ने दोनों आरोपियों को राजस्थान से गिरफ्तार किया है।
परदेशीपुरा थाना क्षेत्र में रहने वाले विपिन ने थाने पर शिकायत दर्ज करवाई थी कि राजस्थान में रहने वाले दो भाइयों से चालीस वाहनों का पिचासी लाख रुपए में सौदा किया था। इसके बाद विपिन ने आरोपियों के अकाउंट से पैंतालीस लाख रुपए ट्रांसफर किए थे। फिर लॉकडाउन शुरू हो गया और दोनों आरोपियों ने अपने मोबाइल बंद कर लिए और गायब हो गए। पीड़ित को जब पैसे नहीं मिले तो उसने थाने में शिकायत दर्ज करवाई। शिकायत के बाद परदेशीपुरा पुलिस ने दोनों आरोपी भाई नितिन और विजय कोठारी को राजस्थान से गिरफ्तार किया है। पुलिस दोनों से आगे की पूछताछ में जुटी हुई है।
ये एक विपिन निषाद करके आवेदक थे। इन्होंने थाना परदेशीपुरा में एक अपराध कायम कराया था और इनके इन्होंने चालीस गाड़ियों का एक सौदा किया था राजस्थान के दो व्यक्तियों के साथ में, और चालीस गाड़ियों के बदले में ये बात हुई थी कि पिचासी लाख में वो गाड़ियाँ देंगे। पैंतालीस लाख रुपए आवेदक ने आरोपियों के अकाउंट में भी ट्रांसफ़र किए थे और जब बीच में अभी कोविड टाइम में जब लॉकडाउन था उस दौरान ये पूरा सौदा सौदा हुआ था। बाद में इन दोनों व्यक्तियों ने अपना मोबाइल फ़ोन बंद कर लिया और गायब हो गए। इसने कई बार कोशिश की कि पैसे मिल जाए। पुलिस ने इस पूरी घटना पर अपराध कायम किया था और कल पुलिस राजस्थान गई और इन दोनों भाइयों को पकड़ा है। इनके नाम है नितिन कोठारी और विजय कोठारी। दोनों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है और अदालत में पेश किया है।